पिछले छह महीने में ये लिटरली तीसरी बार हो रहा है कि China ने भारत को मार्केट एक्सेस के लिए बेग किया है। उन्होंने यहां पर कहा that we hope that India will fully understand the mutually beneficial nature of China India economic and trade cooperation and साथ में उन्होंने कहा कि वी सीक कि India हमारे लिए एक फेयर, एक ट्रांसपेरेंट और एक नॉन डिस्क्रिमिनेटरी बिजनेस एनवायरनमेंट को भी तैयार करे सो that जो China की कंपनियां हैं वो भारत में आकर के निवेश कर सकें और भारत में आकर के ऑपरेट भी कर सकें।
मैंने तो इंडियंस को कहा है कि आप China के साथ कर, अपने मसाइल जो है ना हल कर लें, और मेन मसला तो ये बॉर्डर वाला ही है ना। अ, अगर ये आप हल कर लें तो India और China के ताल्लुकात अच्छे हो जाएं तो ये पाकिस्तान का रोल जो है ये भी जीरो हो जाता है।
देखिए, नवाज शरीफ साहब की एक पुरानी कंसिस्टेंट पॉलिसी है कि इस ख़ित्ते के अंदर India और Pakistan को अपने तनाज़ात बातचीत के ज़रिए हल करने।
गई। पाकिस्तान को समझ में आ गया कि भारत से दुश्मनी कितनी महंगी पड़ेगी। अब पाकिस्तान को साइड कर ब्रिक्स देशों ने पाकिस्तान को जोरदार झटका दिया और न संभले। झटका ऐसा कि चीन भी उसका साथ छोड़कर भारत के साथ हाथ मिला रहा।
और पाकिस्तान की जहां तक बात आती है तो कांग्रेस और बीजेपी जो है वो India के अंदर तो बड़ा फर्क होगा, लेकिन ये याद रखना चाहिए कि कांग्रेस शो मारती है कि 1971 में कांग्रेसी लीडर ने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए, पार्टीशन कर।
हालात की मौजूदगी में आपको गलतफहमी क्यों है कि India आपके साथ जो है वो मुज़ाकरात करे और वो भी कंडीशनल? तो उसका तो हल ये है कि आप अपनी मजबूरियां देखें पहले, उनको रिजॉल्व।
बाजवा का जो डॉक्ट्राइन था ना, जिसको बाजवा डॉक्ट्राइन कहते हैं, वो दर हकीकत सरेंडर डॉक्ट्राइन था। जनरल बाजवा हिंदुस्तान की ताकत के सामने सरेंडर कर चुके हुए थे।
गद्दी पे तीसरी बार बैठते ही डायरेक्ट China से टक्कर है यार। मतलब कि तब भी तो China और Pakistan की फट रही थी कि ये बंदा तीसरी बार ना आए, लेकिन अब ये बंदा तीसरी बार आ चुका है तो भाई साहब अब ये हमें छोड़ेगा नहीं। मैं कहता हूँ अब Pakistan China के आखिरी दिन चल रहे हैं, कसम से बहुत गंदा दुनिया में हमारा हाल अब होने वाला है।
पाकिस्तान के जो करंट गवर्नमेंट है नून लीग, उनको बहुत उम्मीदें हैं मोदी साहब से कि तीसरी दफ़ा हमारे लिए कुछ बेहतर होगा और उन्होंने कहा है कि हम अपनी आवाम की तकदीरें सुधारना चाहते हैं। मतलब पाकिस्तान की हुकूमत को पता चल गया है कि अगर हमारी तकदीर सुधरेगी तो India की वजह से।
Hello friends, welcome to our channel. जैसा कि आपने वीडियो में देखा, China बार बार India से ट्रेड करने के लिए रिक्वेस्ट कर रहा है कि India अपनी पॉलिसी में चेंज करके China को बिना डिस्क्रिमिनेशन करे फेयर ट्रेड करने की इजाज़त दे दे।
इंडियन लोगों ने जब से China के प्रोडक्ट को बॉयकॉट करना स्टार्ट कर दिया था, तब से China ज़मीन पर आ गिरा है। ये वही China है जो समझता था कि उसके प्रोडक्ट के बिना कोई कंट्री सरवाइव नहीं कर सकती, और वो अपनी मनमानी करता था और बार बार आंखें भी दिखाता था। बट India ने उसको दिखा दिया आत्मनिर्भर बनकर और बता दिया कि India के आगे China की औकात क्या है। वहीं Pakistan ने अपना पूरा जोर लगा दिया है ब्रिक्स में एंट्री लेने के लिए, बट इस मामले में अब खुद उसके दोस्त China तक उसकी हेल्प नहीं कर रहा है और पाकिस्तानियों का रो रो के बुरा हाल हो चुका है। आपका इस पर क्या विचार है, आप हमें वीडियो पर कमेंट्स करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। चलिए वीडियो में आगे चलिए।
Pakistan जो आतंकियों को पालता है, दूसरे देशों में हमले करवाता है, उसकी ख्वाहिश फिर से अधूरी रह गई। Pakistan को समझ में आ गया कि भारत से दुश्मनी कितनी महंगी पड़ेगी। अब Pakistan को साइड कर ब्रिक्स देशों ने Pakistan को जोरदार झटका दिया और बता दिया कि भारत के सामने उसकी कोई औकात नहीं। अब न सिर्फ एशिया बल्कि पूरी दुनिया में भारत की नीति से पहले Pakistan को एक के बाद एक बड़ा झटका लग रहा। झटके भी ऐसे ऐसे Pakistan संभाले न संभले। झटका ऐसा कि चीन भी उसका साथ छोड़कर भारत के साथ हाथ में। और अब मिस्र, इथियोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात ब्रिक्स समूह के पूर्ण सदस्य बन गए हैं। वैसे जानकारी के लिए बता दें कि ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका पहले से इसके।
देखिए, नवाज शरीफ साहब की एक पुरानी कंसिस्टेंट पॉलिसी है कि इस ख़ित्ते के अंदर India और Pakistan को अपने तनाज़ात बातचीत के ज़रिए हल करने चाहिए। चूँकि अगर इस ख़ित्ते में अमन नहीं होगा तो यकीनन इस ख़ित्ते की तरक्की भी मुतासर होगी और आपको तरक्की करने के लिए अपने नेबर्स के साथ ताल्लुकात को अच्छा रखना चाहिए। उन्होंने हमेशा से कोशिश की और आपको याद है ऐलान लाहौर उनका एक बड़ा हाई पॉइंट था जब भारत के वज़ीर आज़म वाजपेयी जब हमने एटमी धमाके किए उसके बाद लाहौर आए और मीनार Pakistan पे खड़े होकर उन्होंने कहा कि अब Pakistan एक हकीकत है, हम इसे तस्लीम करते हैं।
जी बिल्कुल। आपकी डिप्लोमेसी का हाई पॉइंट था, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट के साथ आपका लो पॉइंट भी था, उसके बाद शुरू हुआ।
आ, उसके बाद फिर जो कारगिल के वाक़यात हैं उसने फिर धचका लगाया।
उनकी पॉलिसी तो I am just trying to understand कि वो आ,
और Pakistan की जहाँ तक बात आती है तो कांग्रेस और बीजेपी जो है वो India के अंदर तो बड़ा फर्क होगा, लेकिन ये याद रखना चाहिए कि कांग्रेस शो मारती है कि उन्नीस में कांग्रेसी लीडर ने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए, पार्टीशन कर।
लेकिन प्रायोरिटीज।
एक नेचुरल इंस्टिंक्ट होता है लीडरों का कि वो एक्सटर्नलाइज करें, क्योंकि उससे उनको ये लगता है कि घर के अंदर अपने मुल्क में लोग उनके साथ, इवन जो उनके साथ नहीं है, जब मुल्क का मसला आएगा तो वो उनके साथ मिल जाएंगे। तो मेरा ख्याल है पाकिस्तानी को मोहतात रहना चाहिए। लेकिन एक मैं ज़रूर ये चीज़ कहूँगा कि ये जो खुशी और उम्मीद एक तरह से पाकिस्तान में बड़ी वाज़ेह, आपके प्रेजेंटेशन में भी ये बड़ा वाज़ेह है कि आपको अच्छा लगा कि एक मुल्क है हमारा हमसाया मुल्क जहां जमहूरियत इतनी स्ट्रांग है। ये जो नेक नीयत है
हालात की मौजूदगी में आपको गलतफहमी क्यों है कि इंडिया आपके साथ जो है वो मुज़ाकरात करे और वो भी कंडीशनल? तो उसका तो हल ये है कि आप अपनी मजबूरियां देखें पहले, उनको रिजॉल्व करें या उनको एक तरफ रख के तो आप एक पॉजिटिव प्रैक्टिकल जो है सलूशन की तरफ जाएं, और वो ये है कि अनकंडीशनल मुज़ाकरात आप टेबल पे बैठें कि बैठें तो सही जी आप, तो फिर हम उस पर बात करते हैं कि हमारे दरमियान किन किन चीज़ों पे डिफरेंसेस हैं, उनमें से अर्जेंट कौन से हैं। अंदर से अगर आपने कंप्रोमाइज़ किए हों, जो ख़ुद आपके बड़े बड़े बाखबर सहाफ़ी और एस्टेब्लिशमेंट के साबिक कारिंदे जिसकी तस्दीकें कर रहे हों कि आपने लिख के दे दिया कि हम 20 साल तक या 100 साल तक कश्मीर पे बात ही नहीं करेंगे, बाहर बाहर से आप जो है वो लोगों की आंखों में धूल झोंकते रहें और इस तरह का फ्रॉड और मुनाफ़क़त।
बाजवा का जो डॉक्ट्राइन था ना, जिसको बाजवा डॉक्ट्राइन कहते हैं, वो दर हकीकत सरेंडर डॉक्ट्राइन था। जनरल बाजवा हिंदुस्तान की ताकत के सामने सरेंडर कर चुके हुए थे, मे बी परहैप्स बिकॉज उनके ऊपर वेस्टर्न प्रेशर था, बरतानिया का कोई रोल था उसके अंदर, अमेरिका के रोल से ज़्यादा बरतानिया का रोल था मेरी अंडरस्टैंडिंग। यहाँ पर अगर टॉक स्टार्ट होती हैं, आप नवाज शरीफ साहब का जिक्र भी हो रहा है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को नरेंद्र मोदी की जो एग्रेसिव पॉस्चरिंग है और कुछ उसमें बरतानिया और अमेरिका का रोल है, जो 2016 की आ, आ, जिसको सर्जिकल स्ट्राइक कहते हैं, फिर पुलवामा और फिर बालाकोट की सर्जिकल स्ट्राइक और फिर आर्टिकल 370 का पूरा मामला, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को जनरल बाजवा और उनके सक्सेसर्स को ये बात समझा दी गई है कि अब आपका हिंदुस्तान के साथ कोई झगड़ा नहीं है। इसी वजह से एज पर माय एनालिसिस पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अपना एक नया दुश्मन रिक्रिएट कर रही है और वो दुश्मन।
तो फ्रेंड्स, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी बजाना मत भूलिएगा। Thank you.